तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में। अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वो बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। और दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर करना। शेयर करने के लिए मैं इसलिए कहता हूँ, जो कोई मैं आपको अपनी वीडियो में दिखाता हूँ आपके पास है तो अच्छी बात है, आपके पास क्या पता ना हो तो आपके यार दोस्तों के पास हो, आपके रिश्तेदारों के पास हो, इसलिए ये वीडियो उनको भी शेयर कीजिए, उनको भी पता लगना चाहिए कि कौन सा कॉइन क्या वैल्यू रखता है। और दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता ही है 2024 की कॉइन बुक आ गई है। आप में से किसी को भी चाहिए हो तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बता देना, मैं आपको 2024 की कॉइन बुक अवेलेबल करवा दूंगा। और आपको कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए अपने सिक्कों से रिलेटेड, अपने नोट से रिलेटेड, पुराने जो भी करेंसी आपके पास है वर्ल्ड की, चाहे वो मुगल काल की हो, ब्रिटिश काल की हो या रिपब्लिक की हो, या वर्ल्ड की कोई भी करेंसी आपके पास हो, उसके बारे में आपको कुछ भी पूछना है, उसकी वैल्यू पूछनी है, तो आप मेरे चैनल की मेंबरशिप लेके मुझसे पूछ सकते हैं। मेरे चैनल की मेंबरशिप ज़्यादा महंगी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ दो सौ निन्यानवे रुपये की मेंबरशिप है, टू नाइन नाइन की, एक महीने की, जिसमें मैं आपको 30 से 35 कॉइन के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। जैसे कि आज आपने थंबनेल देख लिया होगा, आज हम बात करेंगे कॉमिनेटिव एक रुपये के बारे में। 2024 की जो बुक आई है उसमें कई कॉइनों की कीमत जो बढ़ी है वो मैं आपको बताऊंगा, और ये भी बताऊंगा कि मार्केट में क्या वैल्यू है और किताब में क्या वैल्यू है। कीमतें तो बढ़ी है लेकिन उस हिसाब से नहीं बढ़ाई है जिस हिसाब से मार्केट में चल रही है। कॉइनों की कीमत किताब में थोड़ी बहुत ही बढ़ाई गई है। अब वही मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से कॉइन की क्या कीमत बताई है। तो वीडियो पूरा एंड तक देखना, तभी आपको पता लगेगा कौन सा mint का और कौन से ईयर का कॉइन की कीमत बढ़ी है। तो एक रुपए के कॉमिनेटिव copper nickel के कॉइन के बारे में बताऊंगा मैं आपको। तो चलिए वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एक रुपए के इस सिक्के के बारे में जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये एक रुपए का सिक्का सभी के पास होता है। ये है जवाहरलाल नेहरू का। ये बनाया गया था 1989 में। copper nickel का सिक्का है। वेट इसका 6 ग्राम है, साइज इसका 26 एम एम है, शेप इसकी गोल है। दोस्तों ये चार मिनटों से बनाया गया था, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। बॉम्बे, कलकत्ता कॉमन है, हैदराबाद इसमें स्केयर कैटेगरी में आता है, कीमत उसकी सौ रुपये दे रखी है यूएनसी कंडीशन में। और जो नोएडा mint है वो इसमें आता है रेयर की कैटेगरी में। अब मैं आपको किताब के रेट बता देता हूँ, किताब में क्या रेट दिए हैं और मार्केट के रेट क्या चल रहे हैं। किताब में जो इसके रेट दिए वो दिए फाइन कंडीशन में तीन सौ रुपये, वेरी फाइन कंडीशन में पाँच सौ रुपये, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में हज़ार रुपये और यूएनसी कंडीशन में दोस्तों इसकी कीमत दी है पच्चीस सौ रुपये। रेयर कैटेगरी का ये सिक्का है। और मार्केट में अब जो इसकी वैल्यू चल रही है मैं वो भी बता देता हूँ, क्योंकि मार्केट की वैल्यू अलग है। फाइन कंडीशन में आठ सौ रुपये, वेरी फाइन कंडीशन में इसकी पंद्रह सौ रुपये, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में इसकी चल रही है पच्चीस सौ रुपये और यूएनसी कंडीशन में दोस्तों इस सिक्के की कीमत चल रही है चार हज़ार रुपये से लेके पैंतालीस सौ रुपये। तो ये कम से कम दो हज़ार रुपये का डिफरेंस है इस सिक्के में, जो मार्केट वैल्यू में और किताब की वैल्यू में।
अगर आप इस कॉइन को बेचने की सोच रहे हैं तो थोड़ा सोच समझ के बेचना, क्योंकि मार्केट की वैल्यू अलग है, किताब की वैल्यू अलग है। अब बात करते हैं अगले कॉइन की। ये जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये है care for the girl child. ये 1990 का कॉइन है, copper nickel का। वेट इसका 6 ग्राम है, साइज 26 एम एम है, शेप इसकी सर्कल है। ये दो मिनटों से बनाया गया था। इस सिक्के की कीमत एकदम सही दे रखी है, मैं कीमत बता देता हूँ। बॉम्बे और हैदराबाद दोनों मिनटों की। बॉम्बे की जो इसमें कीमत है दोस्तों, स्केयर कैटेगरी के सिक्के की यूएनसी कंडीशन में तीन सौ रुपये दे रखी है किताब की जो कीमत है। और हैदराबाद mint की एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में तीन सौ रुपये और यूएनसी कंडीशन में आपको दे रखी है पंद्रह सौ रुपये। ये मैं आपको किताब की वैल्यू बता रहा हूँ, इस कॉइन की एकदम ठीक वैल्यू दी है। मैं आपको सही भी बताता हूँ और गलत भी बताता हूँ। जो किताब में गलत लिखा है उसके बारे में भी मैं आपको बताता हूँ और जो सही लिखा है उस कॉइन के बारे में भी बताता हूँ। इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि वीडियो पूरा एंड तक देखिए, तभी आपको अच्छे से समझ आ जाएगा कि कौन से कॉइन की क्या वैल्यू चलती है। जैसे कि हर कोई किताब नहीं खरीद सकता, इसलिए मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना देता हूँ। अब बात करते हैं अगले कॉइन की। ये जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये है food for the future. ये 1990 में बताया बनाया गया था। मेटल है इसका copper nickel, वेट 6 ग्राम है, साइज 26 एम एम है, शेप इसकी गोल है। दोस्तों ये भी दो मिनटों से बनाया गया था, कलकत्ता और हैदराबाद दोनों mint के सिक्के वेरी स्केयर की कैटेगरी में आते हैं। कीमत की बात करें तो कलकत्ता mint के स्केयर कैटेगरी के पाँच सौ रुपये मिलेंगे यूएनसी कंडीशन में, और हैदराबाद mint के आपको मिल जाएंगे तीन सौ से चार सौ रुपये एक सिक्के के। तो ये सिक्के अगर आपके पास है, अच्छी कंडीशन में है, तो ये सिक्के आप बेच भी सकते हैं। एग्जीबिशन आपके शहरों में टाइम टाइम पे लगती रहती है। मेरी वीडियो के माध्यम से आपको पता लगता रहता है कि कब कौन से शहर में एग्जीबिशन लगेगी। अब बात करते हैं अगले कॉइन की। ये जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये है दोस्तों कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री। ये 1991 का सिक्का है। इसमें उन्नीस सौ तिरानवे का भी सिक्का है, उसके बारे में भी बताऊंगा। पहले उन्नीस सौ इक्यानवे के सिक्के की बात कर लेते हैं, क्योंकि इसके भी प्राइस थोड़े से बढ़ाए हैं। ये मेटल है इसका copper nickel, वेट 6 ग्राम है, साइज 26 एम एम है, शेप इसकी गोल है। स्केयर कैटेगरी का दोस्तों ये कॉइन है। यूएनसी कंडीशन में इसकी कीमत दे रखी है डेढ़ सौ रुपये उन्नीस सौ इक्यानवे की। पहले ये कॉमन कैटेगरी में था पिछले साल, अब ये स्केयर कैटेगरी में आ गया है उन्नीस सौ इक्यानवे का। ये सिक्का आप देख लीजिए, डेढ़ सौ रुपये इसकी कीमत है यूएनसी कंडीशन में। अब बात करते हैं अगले कॉइन की। ये आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये है tourism year 1991, copper nickel का सिक्का है। वेट इसका 6 ग्राम है, साइज इसका 26 एम एम है, शेप इसकी सर्कल है। दोस्तों ये भी दो मिनटों से बनाया गया था, बॉम्बे और हैदराबाद। इसमें भी दोनों मिनटों के सिक्के के रेट बढ़े हैं। यूएनसी कंडीशन में दो सौ रुपये है बॉम्बे mint के, हैदराबाद mint के पाँच सौ रुपये है। दोनों के रेट बढ़ाए गए हैं इस साल।
अब अगले सिक्के की बात करते हैं, ये है rajiv gandhi का। ये बनाया गया था दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे में, copper nickel का सिक्का है, छह ग्राम का। साइज इसका 26 एम एम है, शेप इसकी गोल है। दोस्तों इस सिक्के के रेट भी बड़े हैं, दोनों मिंटों से बने थे, बॉम्बे और हैदराबाद दोनों ही mint के सिक्के बढ़ाए गए हैं। पहले कॉमन कैटेगरी में थे, अब स्केयर कैटेगरी में आ गए हैं। तो यही मैं आपको बताता हूँ, मैंने पिछले साल भी आपको यही बताया था कि जो भी कॉइन आपके पास है उसको संभाल के जरूर रखना। ऐसा नहीं है कि आज वो कॉमन की कैटेगरी में है तो वो कल भी कॉमन की कैटेगरी में रहेगा, क्योंकि कॉम्बिनेटिव सिक्के बनना बंद हो चुके हैं, तो वो स्केयर से रेयर की कैटेगरी में आ सकते हैं, कीमत बढ़ सकती है। तो इसकी कीमत जो बॉम्बे में दी गई है वो दी गई है सौ रुपये और हैदराबाद में दी गई है पाँच सौ रुपये। हैदराबाद में इनका सिक्का आपके पास है तो उसके आपको पाँच सौ रुपये मिल जाएंगे। अब बात करते हैं हम अगले सिक्के की। ये जो आप सिक्का देख रहे हैं ये है quit india movement. ये उन्नीस सौ बानवे में बनाया गया था, copper nickel का सिक्का है, छह ग्राम का। साइज इसका 26 एम एम है, शेप इसकी गोल है। ये तीन मिनटों से बनाया गया था, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। तीनों mint के सिक्के स्केयर की कैटेगरी में आते हैं, कीमतें अलग अलग है। बॉम्बे mint के आपको मिलेंगे स्केयर कैटेगरी में डेढ़ सौ रुपये, कलकत्ता के मिलेंगे तीन सौ रुपये, हैदराबाद mint के मिलेंगे चार सौ रुपये। तो तीनों mint के सिक्के हैं, तीनों mint के सिक्के बिक सकते हैं, कीमतें मैंने आपको बता दी। अब है आखिरी सिक्का ये जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, एटी नाइन्थ इंटर पार्लियामेंट। ये आप सिक्का देख लीजिए, ये उन्नीस सौ तिरानवे में बनाया गया था। copper nickel का सिक्का है, वेट छः ग्राम है, साइज 26 एम एम है, शेप इसकी गोल है दोस्तों। ये सिर्फ और सिर्फ बॉम्बे mint से बनाया गया था, एक ही mint से सिक्के की ढलाई हुई थी। अगर आप में से किसी को भी चाहिए होगा तो ये सिक्का मुझसे ले लेना, मैं आपको रीजनेबल रेट पर ये सिक्का दे दूंगा, क्योंकि ये काफ़ी महंगा सिक्का है। कीमत इसकी किताब में कम दी गई है, मैं कीमत किताब की भी बताता हूँ और मार्केट की भी बता रहा हूँ। फाइन कंडीशन में इसकी किताब में जो कीमत दी है पच्चीस रुपये, वेरी फाइन में पचास रुपये, एक्स्ट्रा फाइन में डेढ़ सौ रुपये और यूएनसी में इसकी हज़ार रुपये कीमत दी है। लेकिन जो मार्केट में इसकी कीमत चल रही है वो चल रही है फाइन कंडीशन में दोस्तों डेढ़ सौ रुपये, वेरी फाइन कंडीशन में इसकी कीमत चल रही है तीन सौ रुपये, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में चल रही है इस सिक्के की कीमत आठ सौ रुपये और यूएनसी कंडीशन में इस सिक्के की कीमत चल रही है पंद्रह सौ रुपये से लेकर अट्ठारह सौ रुपये। वेरी स्केयर कैटेगरी का सिक्का है, पंद्रह सौ से अट्ठारह सौ रुपये यूएनसी कंडीशन में सिक्के की कीमत चल रही है। किताब और मार्केट की वैल्यू दोनों आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, दोनों मैंने आपको लिखकर बता दी। तो दोस्तों जो भी मैंने आज आपको सिक्के बताए, अगर आपके पास है तो वो सिक्के आप बेच सकते हैं। अगर आपको वो सिक्के मुझे बेचने हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट करके बता देना, मैं आपका वो व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा। अच्छी कैटेगरी के सिक्के होंगे तो मैं आपसे ज़रूर खरीद लूंगा, वरना आप ये सिक्के अपने एग्जीबिशन में जाके बेच सकते हैं। रेट मैंने आपको बता दिए, मार्केट के भी और बुक के भी। इससे अलग भी आपको और कोई जानकारी चाहिए तो मेरे चैनल की मेंबरशिप लेके आप मुझसे पूछ सकते हैं।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।